अज़ दा टॉपिक है मिनरल्स साड़ी बाड़ी नू लगपग एकी मिनरल्स दी जरूरत हुन दी है 21 खनीज लवनों की जरूरत होती है खनीज लवन दो तरह दे हुन दे एक मैक्रो मिनरल्स एक है माइक्रो मिनरल्स अन पहला मैक्रो मैक्रो मिनरल्स वो ने ओक नीज लवन ने जड़े साधे बाड़ी नु ज्यादा ज़रूरत हों दी है अधिक मत्रा में ज्रूरत होती है Minerals which are required in large amount in our diet for body are called Macro Minerals वो केड़े ने जिदा कैलशियम, कलोराइड, मेगनेशियम, फासफोस, पताशियम, सोडियम, सलफ़र, एटसेक्टा और Macro Minerals अगे Macro Minerals है उख नीज लवन जिना दी जरूरत सडी बाडी नो कट मातरा चुन दी है हुंदी जरूर है, वो केड़े ने दा Minerals रिचारज रिक्वाइड इन स्मालर मांटस इन आवर डाइट फार बाडी आर काल्ड Macro Minerals हो केड़े ने क्रोमियम, कॉपर, फ्लोरीन, आयोडीन, आइरन, मैगनेज, जिन्क, एटसेक्टा आर रिक्वाइड इन स्मालर अमांटस इस करके ने नो की कहा देने है Macro Minerals होने थे सिर्फ मेजर Minerals दी गली करांगे उच्छ माइक्रो भी हो सकते ने Macro Minerals हो सोर्स सतरोत जितों सानों मिल देने की महत्ता इंपॉर्टेंस दे कमी नाल केड़े रोग हो जन देने की प्रावलम्स होने ने साड़ी बॉड़ी चलो ले रहे हो तो उतना विटामिन डी लेना बहुत जरूरी है ताई कैल्सियम बॉड़ी दे विचे ठीक टंगनाल एब्सॉर्ब होएगा बॉड़ी सड़ी सोखेगी कैल्सियम नो अग्या इदे नुक्सान नाल की होंदा मालो कैल्सियम पूरा नहीं जन दा बॉड़ी नो ते ना रिकट से नामक रोग हो जन दा उसमें हडियां कमजूर वा कामल हो जाती है औस्टोफॉर्स होने का खत्रा भी हो सकता है औस्टोफॉर्सियम युजे विचे हडियां को सोडियम ते क्लोराइड दो कठी करते एक रिचने टेबल साल्ट दे विच पनीर दे विच हरे पत्यदार सबजी आदी तो मिल दा है कीपिंग लेवल एंड मेक अप बाड़ी फ्ल्यूड यह सड़ी जड़े बाड़ी दा फ्ल्यूड उन्नों बनाके रखदा है मेंटेन ब्लड प्रेशर ते ब्लड प्रेशर नो ठीक रखदा है ट्रांस्मिशन ओफ नर्व इंपल्से जड़िया सड़िया नर्व जो ठीक टंगनाल कम कर दिया ने एदी काटनाल सोडियम ते कलोराइड दी काटना की हो सकदे मसल क्रेंप्स न्यूजिया वाम्टिंग गुल्टिया आ जान दिया आउनिया शुरू हो जान दिया ने कन्फ्यूजन डिसीजन नी शिती ले सकदे फैटीग थकावट रहन दिया सिर दर्द हों लग पेंदा है पनीर आल्मोंड्स बदाम आदी में होता है ए बोंस ते टीथ नू मजबूत करदा है ते बनोंदा भी है नाल बनोंच मदद करदा है इंपोर्टन फॉर इनर्जी रिलीज इन सेल्स इनर्जी जडी अपा सेल है सेल रिलीज हों दी है जो दो आपा कार्बो हाइडर ते इन बोंस दंदा ते बोंस दी ग्रोथ चे कमी अंदी है अगला मिनरल है पोटाशियम पोटाशियम सा न मिलता बनानाज केलियां चे ड्राई एपरी कोड्स जिन्नों अपा दाखा मी कहा दने हैं केड़नी बीन्स राजमा ते पोटैटोज पोटैटोज दे विच आदी इन पोटैटोज आलू न्यू कंएं इंपोर्टेंस महतता किया मैनेज बलाडड प्रेश भ्लाड प्रेश नू ठीक रखदा है रक्ता चाप को ठीक रखता हैं प्रिवेंट स्टोक स्टोक तो बच 실ंदा है प्रिवेंट किडणि स्टों येड़े किडिय तो निया बिच ब बॉस्ट बोन हेल्थ मेंनेज बलड गलुकोस लेवल भी बाड़ी देविच ठीक रख़दा है इदी काटनाल ब्लेड प्रेशर हाई हो जन्दा रिसक ओफ किडिनी स्टोन किडिनी देविच पथरी बनने चांस हो जन्देने लो केल्शियम लेवल इन बोन्स बोन्स देविच केल्शियम दा लेवल भी कट सकता है इस तो बात आगया है आईरन मोस्ट इंपॉर्टन्ट एक ग्रीन लेवल लीफी वेजिटेबल हरियां पतेदार सबजी यां अंडे मीट लेवर फिश आदी तों मिलदा है फॉर मेकिंग होमोगलोबिन होमोगलोबिन जड़ी जड़ी बल प्लेयर्स घेड़ दे उना दी परफॉर्मेंस दे विच वद्दा हुंदा है अच्छी परफॉर्मेंस दे क्योंकि थक दे नहीं रेडक्शन ऑफ टायडनेस थकावर्ट नहीं हुंदी काटनल की हो जन्दा अनेमिया रोग हो जन्दा खून की कमी आ जाती है तो फिर लेनें आयोडाइज लेना एगज आदी दे विच पाया जन्दा है तूमेग थायरड हार्मोन जड़ा आयोडी ना थायरड हार्मोन नूबनाँ दे विच मदत करदा जदा ना है थायरॉक्सेन इन थायरड ग्लेंड गल्यद जे नेक चुंदा है ब्रेयन ड्वेल्मेंट द दमाग दी विकास लेवी जुरूरी है जड़ा गरब वस्ता दे विच बच्चा पाल रहा है ओदे दमाग दे लेवी दमाग दे विकास लेवी बहुत ही ज़्यादा जुरूरी है एदी काटनल गॉयटर हो जन्दा गेंगा जिन्नू कहने है स्वेलिंग इन नेक नेक फोल जन्दा है सोजिश है जन्दी है वेट गेन पार बच जन्दा कई के संदे विचे काटवी जन्दा जे ठीक ठांग नालना कम करे थकावट रहन दी है प्राब्लम आफ मेंटल डॉयल्मेंट डूरिंग प्रेगनेंसी ते गरब विच पल दे बच्चे दा दिमागी विकास नहीं हुन्दा केंदा मन्द बुद्धी दा बच्चा भी पैदा हो सकदा है